आगामी त्योहारों और जयंती पर्व सहित लोकसभा चुनाव के मद्देनजर कानून व्यवस्था को बनाए रखने के उद्देश्य से यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में गुरुवार 21 मार्च को दिग्रस पुलिस ने रूट मार्च निकाला। हाल ही में दिग्रस पुलिस थाने का पदभार संभालने वाले पुलिस निरीक्षक सेवानंद वानखेड़े की अगुवाई में इक्यासी पुलिस कर्मियों का दस्ता रूट मार्च में शामिल हुआ। पुलिस थाने से पुराना पेट्रोल पंप, घंटी बाबा मंदिर, रिक्शा चौक, दुर्गा माता चौक, शंकर टॉकीज, छत्रपति शिवाजी महाराज चौक आदि विभिन्न मार्गों से होता हुआ दिग्रस पुलिस थाने आ पहुंचा। गौरतलब है कि आगामी दिनों में होली, रमजान ईद, डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जयंती सहित आगामी लोकसभा चुनाव संपन्न होने जा रहा है, जिस वजह से इस रूट मार्च का आयोजन किए जाने की जानकारी सूत्रों ने दी है। इस रूट मार्च में दिग्रस पुलिस थाने के चार अधिकारी, 28 पुलिसकर्मी, 10 होमगार्ड और सीआरपीएफ के दो अधिकारी सहित तीस अन्य पुलिस कर्मियों ने इस मार्च में हिस्सा लिया। दिग्रस पुलिस थाने का यह रूट मार्च आगामी दिनों में संपन्न होने जा रहे विभिन्न त्यौहार और जयंती पर्व सहित लोकसभा चुनाव के मद्देनजर कानून व्यवस्था को बनाए रखने के उद्देश्य से निकाला गया, जिसमें वर्दीधारी पुलिस अधिकारियों और पुलिस कर्मियों की देखते ही बन रही थी। जिस राह से यह रूट मार्च निकाला गया, उस मार्ग पर राहगीरों की नजर पुलिस मार्च को देखकर मानो थम सी गई। ऐसे में दिग्रस शहर और तहसील में जारी अवैध कारोबार पर नकेल कसने और जुर्म और अपराध की वारदातों पर लगाम लगाने में दिग्रस पुलिस थाने के पुलिस निरीक्षक सेवानंद वानखेड़े आने वाले दिनों में क्या रणनीति अपनाते हैं, इस ओर सबकी निगाहें टिकी हुई है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबेर खान की रिपोर्ट।